बिजनौर के थाना क्षेत्र कोतवाली देहात के ग्राम बांगपुर निवासी पंजाब में मीडियाकर्मी के साथ उसको घर में अकेला पाकर गांव के ही एक खलील नाम के व्यक्ति ने जबरन रेप का प्रयास किया। युवती की चीख पुकार सुन सुनकर गांव के कई लोग इकट्ठा हो गए और आरोपी मौका देखकर भाग निकला, जो हाल जो हाल ही में अपने गांव आई महिला मीडियाकर्मी। दरअसल पूरा मामला ये है कि महिला मीडियाकर्मी पंजाब से अपने पैतृक गांव बांगपुर आई हुई थी। घरवाले किसी रिश्तेदार के यहाँ शादी में चले गए। युवती को अकेला देखकर गांव का ही खलील नाम का व्यक्ति उसके घर आकर पहले तो फ़ोन नंबर मांगने लगा। नंबर न दिए जाने पर युवती के साथ जबरन रेप का प्रयास करते हुए उसके कपड़े फाड़ डाले। युवती की चीख पुकार सुनकर पड़ोस के कई लोग इकट्ठा हो गए और आरोपी वहां से भाग निकला। युवती व उसके परिवार ने मामले की तहरीर संबंधित थाने को देकर आरोपी के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग की, जिसके बाद से ही युवती को लगातार केस वापस लेने की धमकियां मिल रही हैं। युवती ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि आरोपी के राजनीतिक संबंध मजबूत होने के कारण पुलिस भी उसके खिलाफ कार्रवाई करने से कतरा रही है, तो वहीं इंसाफ न मिलने की स्थिति में युवती परिवार सहित आत्मधरने आत्मदाह करने को मजबूर है।
क्या नाम है आपका?
क्या नाम है
मेरा नाम रेशमा।
क्या मामला हुआ अभी आपके गाँव में?
जी हम ये लड़की थी अपने यहाँ तो इसके साथ छीना झपटी कर रहा था।
जी। कौन कर रहा था?
खलील नाम का यहाँ के हाँ आधी उम्र है
अच्छा।
वो कहाँ रहता है?
के वो पल्ली साइड रहता है यहाँ ही का ही है।
कौन से गांव में? कौन गांव का नाम?
नहीं बांकुर का ही है। हाँ।
फिर क्या हुआ?
ये फिर हम निकल निकल के आए इस लड़की को धुआँ दे के गया अब तो तुम बच गए आगे नहीं बचोगी।
अच्छा।
अब आप क्या चाहते हैं?
हाँ हम इंसाफ चाहते हैं।
अच्छा किस नीयत से इस पे जो है छीना झपटी की उसने?
हाँ जी।
किस नीयत से?
बदतमीजी की इतनी से है।